कर्मनाशा की हार कहानी की समीक्षा। कर्मनाशा की हार शिवप्रसाद सिंह द्वारा रचित एक चरित्र प्रधान सामाजिक कहानी है। उन्होंने इस कहानी के माध्यम से समाज में व्याप्त रूढ़िवादिता और अन्धविश्वास का विरोध किया है। प्रस्तुत कहानी की समीक्षा। कथानक। कर्मनाशा की हार एक चरित्र प्रधान कहानी है। इसमें भैरव पाण्डे के व्यक्तित्व के माध्यम से कहानीकार ने प्रगतिशील सामाजिक दृष्टिकोण का समर्थन किया है। कहानी में कहीं भी दिखावा नहीं है। इसमें कहानीकार ने जीवन के छोटे छोटे क्षणों को पिरोया है। लेखक ने कहानी के माध्यम से स्पष्ट किया है कि समाज का शक्तिशाली वर्ग समाज का ठेकेदार बना हुआ है, वह कुछ भी कर सकता है, जबकि कमजोर वर्ग यदि उन्हीं कार्यों करता है तो उन्हें दंडित किया जाता है। इस कहानी में एक ब्राह्मण युवक कुलदीप अपने घर के समीप रहने वाली मल्लाह परिवार की विधवा फुलमत से प्रेम करने लगता है। परिवार के सदस्य उसे स्वीकार नहीं करते तथा अपने बड़े भाई भैरव पाण्डे की डांट से घबराकर कुलदीप घर छोड़कर भाग जाता है। फुलमत एक बच्चे को जन्म देती है। तभी कर्मनाशा नदी में बाढ़ आ जाती है, जिसे लोग फुलमत के पाप का परिणाम मानकर उसे और उसके बच्चे को नदी में फेंक कर बल देना चाहते हैं, जिससे नदी में आई बाढ़ समाप्त हो। इसका विरोध करते हुए प्रगतिशील भैरव पाण्डे उसे अपनी कुलवधू के रूप में स्वीकार करके गांव वालों का मुंह बंद कर देते हैं। पात्र और चरित्र चित्रण। प्रस्तुत कहानी में मुख्य पात्र भैरव पाण्डे हैं। भैरव पाण्डे को ही कहानी का नायक भी कहा जा सकता है। इनका चरित्र चित्रण बहुत ही मनोवैज्ञानिक ढंग से हुआ है। प्रारंभ में वे लोकलाज से आतंकित हैं, लेकिन शीघ्र ही उनमें मानवतावादी दृष्टिकोण प्रस्फुटित होता है। वे कायरता छोड़कर उदारता का परिचय देते हैं और मानवता की रक्षा के लिए पूरे समाज से भिड़ जाते हैं। इसके अतिरिक्त अन्य उल्लेखनीय पात्रों में कुलदीप एवं फुलमत हैं। कुलदीप में किसी सीमा तक मर्यादा का बोध भी है, जिसके कारण वह चुपचाप घर छोड़कर चला जाता है, जबकि फुलमत अपने प्रेम की निशानी अपने बच्चे को जन्म देकर अपनी पवित्र भावना को दर्शाती है। मुखिया ग्रामीण समाज का प्रतिनिधि तथा अंधविश्वासों अंधवादियों का समर्थक चरित्र है। वह ईर्ष्यालु एवं क्रूर है। इस प्रकार चरित्र चित्रण की दृष्टि से यह एक सफल कहानी है। कथोपकथन। इस कहानी की संवाद योजना में नाटकीयता के साथ साथ सजीवता तथा स्वाभाविकता के गुण भी मौजूद हैं। संवाद पात्रों के चरित्र उद्घाटन में सहायक हुए हैं, जिससे पात्रों की मनोवृत्तियों का उद्घाटन हुआ है। वे संक्षिप्त, रोचक, गतिशील, सरस और पात्रानुकूल हैं। देश काल और वातावरण। कर्मनाशा की हार एक आंचलिक कहानी है। इस कहानी में स्वाभाविकता लाने के उद्देश्य से वातावरण की सृष्टि की ओर विशेष ध्यान दिया गया है। एक कुशल शिल्पी की तरह कथाकार ने देश काल और वातावरण का चित्रण किया है। इसके अंतर्गत सामाजिक, धार्मिक और आर्थिक परिस्थितियों का चित्रण हुआ है। लेखक ने कर्मनाशा की बाढ़ का चित्र ऐसा खींचा जैसे पाठक किनारे पर खड़ा होकर बाढ़ का विभीषण दृश्य देख रहा हो। भाषा शैली। भाषा में ग्रामीण शब्दावली, मानुष, डीह, तिताई, दस, बिटवा, चौरा आदि का प्रयोग किया गया है। साथ ही मुहावरे तथा लोकोक्तियाँ का भी प्रयोग करके कथा के वातावरण को सजीव बनाया गया है। जैसे दाल में काला होना, पेट में जैसे हौसला, सैलाब आदि के साथ साथ दोहरे प्रयोग वाले शब्द जैसे लोग भाग भाग, उठल्ले निठल्ले आदि के कारण भाषा में और अधिक सजीवता आ गई है।
इस कहानी में शिल्पगत विशेषताओं व अधिक फ्लैशबैक की पद्धति का प्रयोग करके लेखक ने घटनाओं की तारतम्यता को की कुशलता से जोड़ा है। कहानी की शैली की एक और विशेषता है सजीव चित्रण और सटीक उपमाएं। कहानीकार ने बाढ़ की विभीषिका का बड़ा ही जीवंत तथा रोमांचक चित्रण किया है। उद्देश्य उपेक्षिता के प्रति सहानुभूति एवं संवेदना व्यक्त करना तथा उसके अधिकारों के लिए संघर्ष करने की प्रेरणा देना इस कहानी का एक मुख्य उद्देश्य है। इसमें शोषित वर्ग की आवाज़ को बुलंद किया गया है। यह कहानी प्रगतिशीलता एवं मानवतावादी का समर्थन करती है। इसमें अंधविश्वासों को खंडित किया गया है। व्यक्तिगत व सामाजिक सभी प्रकार के स्तरों पर होने वाले शोषण का विरोध किया गया है। शीर्षक प्रस्तुत कहानी के शीर्षक कथावस्तु को पूर्णतः सफल बनाने का प्रतिनिधित्व करता है। इसमें प्रतीकात्मक भाव स्वतः ही देखने को मिलता है। कर्मनाशा नदी को इस कहानी में अंधकार, निरर्थक तथा रूढ़ के प्रतीक के रूप में चित्रित कर कहानीकार ने अपनी लेखनी का सफल सामंजस्य किया है। अंत में कर्मनाशा नदी को नरबलि का न मिलना उसकी हार तथा मानवता की विजय को प्रदर्शित करता है। कर्मनाशा की हार शीर्षक सरल, संक्षिप्त, नवीन व कौतूहल है, जो कहानी की कथा वस्तु के अनुरूप सटीक व अत्यंत सार्थक बन पड़ा है।